Purani pension स्कीम लागू करवाने के लिए सरकारी कर्मचारी करेंगे जेल भरो आंदोलन। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण खबर लाखों सरकारी कर्मचारियों के लिए। और दोस्तों, केंद्र सरकार से सातवें वेतन आयोग के तहत बेसिक पे बढ़ाने की मांग के साथ साथ सरकारी कर्मचारियों की पुरानी पेंशन व्यवस्था यानी OPS को फिर से बहाल करने की मांग पूरे देश में जोर पकड़ रही है। जम्मू कश्मीर, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, मध्य सर मध्य प्रदेश समेत कई अन्य राज्यों में OPS की मांग भी तेज हो रही है। और कुछ समय पहले दिल्ली सरकार ने अपने जो कर्मचारी हैं उनको OPS लागू करने का आश्वासन दिया है और इससे अन्य जो राज्य हैं वहाँ के कर्मचारियों को भी अपने यहाँ OPS लागू होने की उम्मीद जग गई है। साथ में ही जो केंद्र सरकार के कर्मचारी हैं और कर्मचारी यूनियन है, उन्होंने भी ये मांग जोर शोर से उठा रखी है कि जो सरकार उन्हें या फिर जो राजनीतिक पार्टी उन्हें पुरानी पेंशन स्कीम का लाभ देगी, उन्हीं को ही अगले 2019 के आम चुनाव में एक सरकारी कर्मचारी वोट देगा। तो इसमें कर्मचारी नेताओं का भी कहना है कि वो 2019 में लोकसभा चुनाव से पहले किसी भी हाल में पुरानी पेंशन व्यवस्था को लागू कराने की कोशिश करेंगे। और साथ में यहाँ पर यूपी की संयुक्त संघर्ष संचालन समिति के अध्यक्ष ने कहा है कि यदि सरकार कर्मचारियों की मांगों को नहीं मानती है तो 21 जनवरी से 5 फरवरी 2019 के बीच सरकारी कर्मचारी गिरफ्तारी देंगे और जेल भरो आंदोलन का रास्ता अपनाएंगे। तो दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण खबर ये, यदि सरकार ने 2019 के आम चुनाव से पहले पहले OPS के बारे में कोई घोषणा नहीं की तो यहाँ पर सरकारी कर्मचारियों के द्वारा जेल भरो आंदोलन शुरू किया जाएगा, भूख हड़ताल की जाएगी और इसमें अधिक से अधिक सरकारी कर्मचारी भाग लेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर सरकारी कर्मचारी और कर्मचारी संगठन पुराने पेंशन स्कीम को दोबारा से लागू करवाने के लिए जोर शोर से लगे हुए हैं। यदि आप भी सरकारी कर्मचारियों की मांग का समर्थन करते हैं तो आप इस वीडियो के कमेंट में अपना कमेंट जरूर लिखें। इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और ऐसी लेटेस्ट और ऑथेंटिक अपडेट्स को सबसे पहले जानने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।